Hello guys, you are very warm welcome to our channel BL story teller. और गाइस आज मैं आपके साथ आर शेयर्ड ओमेगा का नेक्स्ट पार्ट लेके आए हैं। चलो उसे शुरू करते हैं। जो हमारे विवोशन, लंशिचन और वांगची होते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं, लेकिन वांगची अभी भी सैड था। वो चुपचाप आकर जिंगची में बैठ जाता है क्योंकि उसकी हार हुई थी और उसे अपनी हार बर्दाश्त नहीं हो रही थी कि वो अचानक से Wei Wuxian से कैसे हार सकता है। Wei Wuxian जो कि इतना टैलेंटेड था, वो इतना खुश था, इतना खुश था क्योंकि उसको सारे लोग कॉम्प्लीमेंट दे रहे थे और न्यू हुसेंग तो बेचारा छुपता छुपता फिर रहा था। यहाँ पर जो मेंग्याओ होता है ना, वो काफ़ी इंजर्ड था, लेकिन जब उसे ये पता चलता है ना कि इस कंपटीशन का विनर जो है वो कोई और नहीं बल्कि Wei Wuxian बन गया है, उसके तो जैसे मानो जख्मों पे किसी ने नमक के साथ साथ लाल मिर्ची छिड़क दी हो, उसे तो इतना गुस्सा आता है, इतनी इरिटेशन होती है और उसे ऐसा लगता है जैसे ये कैसे हो गया। मतलब उसने एक्सपेक्टेशन रखी थी कि शायद LanWangji या जंगचा में से कोई एक जो है वो रूल करेगा इस पूरे वर्ल्ड को, लेकिन यहाँ पर उल्टा हो जाता है। यहाँ पर Wei Wuxian जो है वो रूल करता है इस पूरे वर्ल्ड को, और जिसे ये देखकर शायद उसे तो बर्दाश्त ही नहीं होगा क्योंकि पहले ही Wei Wuxian ने उससे शिचन को छीन लिया, Wei Wuxian ने उससे सब कुछ छीन लिया और अब उससे जिसमें वो भाग भी नहीं ले पाया था, जिस कंपटीशन में वहाँ का जो विनर है वो <laughs> Wei Wuxian बन के निकला है, तो शायद मेंग्याओ के लिए ये सब झेलना ये सब बहुत ही उसी के उसके लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था। और यहाँ पर मतलब उसे तो बहुत तन बदन में उसकी मिर्ची लग गई थी, आग लग गई थी। यहाँ पर वो कर्स कर रहा होता है, लेकिन अभी भी उसके जो जख्म थे वो भरे नहीं थे, अभी भी मतलब उनमें सूख रहे थे जख्म, और जैसे जख्म जब सूख रहे होते हैं तो हल्की हल्की मतलब पीक भी हो जाती है उसमें, थोड़े थोड़े सूज भी जाते हैं। तो उसका जो ख्याल था ना वो जैसे तैसे करके शुशी वगैरह रख रहे थे, लेकिन शुयंग भी उससे मिलने आता था, पर सबको ये बुरा लगता था कि उसने यहाँ पर जीवजुन के साथ जो भी किया वो गलत किया, उसे नहीं करना चाहिए था, तभी शायद उसे ये पनिशमेंट मिली है। और सारे के सारे उसकी पनिशमेंट पे कुछ बोलते भी इसलिए नहीं थे क्योंकि सब जानते थे कि मेंग्याओ ने काफ़ी गलत करने की कोशिश की विंग के साथ, क्योंकि, अ, शुशी को छोड़ के जो हमारा शुयंग था वो तो विंग को अच्छे से समझता था, उसके साथ रह चुका था, दोस्त थे, तो उसे ऐसा लगता था कि विंग के साथ सच में मेंग्याओ ने अपना ग्रज निकालने की वजह से गलत किया। वो मेंग्याओ को बहुत समझाता है कि देखो अगर शिचन तुमसे प्यार नहीं करते हैं तो उसके लिए तुम्हें उन्हें ज़बरदस्ती अपना बनाने की ज़रूरत नहीं है। कोई तो इस पूरी लाइफ में एक ऐसा इंसान होगा ना जो तुमसे ट्रूली लव करेगा, तो तुम उस इंसान के पीछे जाओ जो तुमसे लव करे, रेदर देन उस इंसान के जो तुमसे प्यार ही नहीं करता। यहाँ पर मेंग्याओ जो था वो पहले तो उसे बहुत गुस्सा आता है, लेकिन धीरे धीरे करके उसे बहुत समझाया जाता है। शुइंग उसे डेली बोलता है कि जो इंसान तुमसे प्यार करता है तुम उसके पीछे क्यों नहीं रहते हो। और यहाँ पर मेंग्याओ को रियलाइज़ होता है कि यार जब कोई इंसान मुझसे प्यार ही नहीं करता, उसके आगे भीख मांगो या उसे ज़बरदस्ती अपना बनाकर क्या करोगे। जिस्मानी रूप से वो इंसान आपका हो भी जाए लेकिन वो आत्मा से कभी आपका नहीं होगा। और यहाँ धीरे धीरे करके उसे भी अब चीज़ें जो हैं वो समझ आ रही थी। यहाँ पर वांगची काफ़ी ज़्यादा सैड था क्योंकि वो जीता नहीं था।
मिंग्याओ जो कि धीरे धीरे उसके दिमाग में सारी चीज़ें घुस रही थी, शुएंग उसे डेली बताता था, लेकिन जब विंग जीतता है तो उसका शायद मतलब वो जो भी डोज शुएंग ने उसे दी हुई थी वो सारी चीज़ें उसके दिमाग से सारी निकल गई थी। उसको गुस्सा इतना आ चुका होता है, वो तो गुस्से में पागल हो रहा था। यहाँ पर वांगजी को भी बहुत बुरा लग रहा था। यहाँ पर जंगछा जो था उसके अंदर मिक्स्ड फीलिंग थी। पहले तो उसे अपनी हार का काफ़ी दुख होता है, लेकिन फिर ना वो वेवुशन को जब स्माइल करता देखता है ना तो वो काफ़ी काफ़ी चीयर अप फील करता है। मतलब उसने कभी नहीं सोचा था कि वेवुशन जीत जाएगा, लवांग जी से तो ज़्यादा अच्छा है कि वेवुशन जीत गया है। और वो उसे कॉम्प्लीमेंट करता रहता है, उसके साथ रहता है, स्माइल करता है और उसका ख्याल रखता है। और वो वेवुशन को ऐसे ही कहता है कि अब हम सब लोगों का यहाँ से जाने का टाइम आ गया है, विंग हो सकता है मैं अपने जियांग प्लानट पे वापस चला जाऊँ और पता नहीं फिर हम कब मिलेंगे, मिल पाएंगे भी या नहीं, तुम्हारी भी आगे चल के शादी हो जाएगी, क्योंकि उसे पता था कि आगे चल के जो वेवुशन है उसकी शिचनग से शादी होगी। यहाँ पर सबको सब चीज़ें मतलब समझ आ गई थी, क्योंकि विंग को और शिचनग को इतनी बड़ी पनिशमेंट मिली थी और सब कुछ हो गया था, तो धीरे धीरे सबको मिंग्याओ का भी पता चल गया था। तो यहाँ पर थोड़ा सा जंगछा जो है वो सैड भी होता है, क्योंकि अब उसका विंग को और क्लाउड रेसेस को छोड़ के जाने का टाइम आ गया था। अब इन सबको अपनी अपनी राह को चुनना था और you know एक एक बेचैनी सी होती है, एक एक्साइटमेंट होती है, एक डर होता है दोस्तों को खोने का, और सेम इसके अंदर यही फीलिंग आ रही थी। मतलब इसकी आंखें भी नम हो रही थी, पर ये विंग के सामने रोना भी नहीं चाहता था, क्योंकि इतने सालों से ये लोग सारे साथ थे और इतने सालों बाद जब इनका जाने का टाइम आया तो एक होता है ना कि घर जाने की खुशी भी होती है, दोस्तों को छोड़ने का गम भी होता है। यहाँ पर ये लोग कितनी मस्ती करते थे, माउंटेन्स में जाया करते थे, स्वॉर्डमैनशिप की प्रैक्टिस किया करते थे, तीर अंदाजी की प्रैक्टिस करते थे, कितनी बार ये लोग घोड़े से भी गिर जाते थे, कितनी बार प्रैक्टिस करते करते इन्हें you know जख्म भी हो जाते थे। एक दूसरे का ख्याल रखना, पैम्पर करना, साथ खाना खाना, सुबह सुबह पाँच बजे उठना, क्लासेस के लिए नोट्स बनाना, पढ़ाई करना, लाइब्रेरी में साथ बैठना, कितनी मस्ती, कितनी यादें इन लोगों के अंदर। मतलब सोच भी नहीं सकते आप कि आपको अचानक से कोई एक दिन आकर कहे यार अब ना तुम अपने दोस्तों से नहीं मिलोगे। सेम इतना सारा इमोशंस ना हमारे जंगछा के अंदर भरा हुआ था। विंग चिल इसलिए था क्योंकि विंग को यहीं रहना है, विंग कहीं आउट ऑफ सिटी जाकर वापस नहीं आ रहा है, तो विंग को नॉर्मल सी चीज़ें लगेंगी क्योंकि वो हमेशा से अपने यहाँ पर बहुत सारे लैंड सेक्ट के स्टूडेंट्स को देखता है। लेकिन ये एक्सपीरियंस जंगछा के लिए पहली बार था जब उसकी पैम्पर्ड मॉम ने उसे पहली बार कहीं जाने दिया, पहली बार उसके बहुत अलग अलग सेक्ट के लोगों से दोस्ती हुई और वेवोशन उसके लिए स्पेशल बन चुका था। यहाँ पर लिटरली उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, वो जाना नहीं चाहता, लेकिन वो विंग से मुंह मोड़कर अपने आंसुओं को पोंछता है और कहता है विंग कांटेक्ट में रहना और अपनी शादी में ज़रूर बुलाना। विंग मज़े में कहता है कि जब तुम शादी करोगे ना तो मुझे भी ज़रूर बुलाना। तो जंगछा मुस्कुराकर बस हंस देता है, बट कुछ नहीं बोलता, अपनी फीलिंग का इजहार नहीं करता, क्योंकि यहाँ पर जो जंगछा था उसके दिल में विंग के लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर था, लेकिन वो एक्सेप्ट नहीं कर सकता था क्योंकि you know वो जानता है कि विंग अब उसका नहीं हो सकता, तो फिर वो क्या बोले, वो कुछ नहीं बोल सकता था, वो बस चुप रहता है, स्माइल करता है। और यहाँ पर विंग जो है सबसे मिलता है, वो यहाँ पर देखता है कि जंगछा की जो सिस्टर हैं और जो जिनजिशन हैं उनकी भी काफ़ी चीज़ें सॉर्ट आउट हो गई हैं। यहाँ पर जो वेंचिंग होती है वो भी लाइन मारने लगती है जंगछा पर, और जंगछा स्माइल करता रहता है, कुछ नहीं बोलता, क्योंकि वो जानता था कि जिस इंसान को वो पसंद करता है उसे वो पा नहीं सकता, तो वो वेंचिंग से ही थोड़ा बातों में लग जाता है। यहाँ पर विंग इतना खुश होता है, इतना खुश होता है कि शिचनग के सीधा गले लग जाता है जब ये लोग अकेले होते हैं, और शिचनग उसके फोरहेड पे किस करते हैं। विंग कहता है लंजा कहाँ है, तो शिचनगा कहते हैं लगता है लंजा को भारी दुख लगा है, वो इस सदमे से बाहर ही नहीं आ पा रहा, लंजा तब से जिंगशी में बैठा हुआ है। विंग कहता है शिचनगा चलो ना उसे जिंगशी से लेके आते हैं, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा, वो अकेले अकेले बैठा हुआ है। विंग कहता है वो आज दिन तक हमेशा मुझसे जीतता है, मैंने तो कभी सैड मुँह नहीं बनाया, आज मैं उससे क्या जीत गया, देखो ना कितना सैड हो गया है, जाकर जिंगशी में बैठ गया है। यहाँ पर लवांगची जो है वो आराम से जिंगशी में आने के बाद अपने कपड़े तय लगाकर एक जगह अपने लिए एक सामान तैयार कर रहा था। यहाँ पर जैसे ही शिचनगो और वेवुशन आते हैं, वो वांगजी को इस तरह से अपने लिए कुछ कपड़े बांधते हुए देखते हैं, तो वो पूछते हैं वांगजी क्या हुआ, कहाँ जा रहे हो? वांगजी यहाँ पर कहता है कुछ नहीं ब्रदर, कंपटीशन ख़त्म हुआ, अंकल ने मुझे कहा था कि जो वेवुशन का सेक्ट है मुझे वहाँ जाना चाहिए। उन्होंने कहा था जब ये कंपटीशन ख़त्म हो जाएगा तो वेवुशन और हम सब की शादी से पहले, उस प्रोफेसी को पूरा करने से पहले वेवुशन के सेक्ट में एक बार होकर आ जाऊं। वी सेक्ट में उनका जो उत्तराधिकारी है वो हमारे पास है और वहाँ का जो रूलिंग सिस्टम है वो कैसे चल रहा है, वहाँ पर सब लोग कैसे रह रहे हैं और बाकी सब चीज़ें भी अंकल ने कहा था कि मैं देख के आऊँ। और मैंने सुना था कि वो लोग विंग के लिए एक डाउरी भी तैयार कर रहे हैं और हमें भी डाउरी तैयार कर रहे हैं, तो मुझे उन लोगों को लिस्ट दे के आनी थी। विंग की तरफ से भी शादी में कोई ना कोई होना चाहिए। विंग ये सुनकर बहुत एक्साइटेड हो जाता है और कहता है क्या तुम वी सेक्ट जा रहे हो, मुझे भी वी प्लानट पे जाना है, मुझे भी अपने साथ ले चलो। लंजा मना करता है। विंग बार बार इंसिस्ट करता है लेकिन लंजा फिर मना कर देता है। विंग यहाँ पर मुंह फुला के बैठ जाता है और कहता है मेरे सेक्ट जा रहे हो, मुझे क्यों नहीं लेके जा रहे। यहाँ पर विंग को एक आइडिया आता है, वो एक तितली को फटाफट से यहाँ पर मैसेज के रूप में भेजता है अंकल चिरन के पास और अंकल चिरन से परमिशन मांगता है कि वो और लंजा उसके सेक्ट जाएं। पहले तो अंकल चिरन उसे बिल्कुल परमिशन नहीं देते, लेकिन विंग बार बार कहता है कि वो अपने मदर फादर की डेथ के बाद से कभी वहाँ नहीं गया है, उसे देखना है अपना पूरा सेक्ट। तो वो यहाँ पर Wei Wuxian को परमिशन दे देते हैं और Wei Wuxian LanWangji के साथ जाने के लिए तैयार हो जाता है। Wei Wuxian काफ़ी एक्साइटेड था, काफ़ी खुश था और उसकी खुशी का तो मानो ठिकाना ही नहीं था, क्योंकि उसके लिए ये फर्स्ट टाइम था जब वो अपने सेक्ट इतने सालों बाद जा रहा हो। वो तो ऑलमोस्ट आधे लोगों को भूल ही गया था। यहाँ से वांगजी जब जाने के लिए तैयार होते हैं तो देखते हैं बाकी सेक्ट के भी पेरेंट्स यहाँ ले, उन्हें लेने आए हैं। ये सब सबको अलविदा कहते हैं। जब विंग यहाँ से जा रहा था तो शिचन जो थे वो चाहते थे कि वो अपने अंकल से यहाँ पर पूछ लें कि क्या वो भी वी के साथ जा सकते हैं, बट वो सीधा बोल देते हैं कि वे Wei Wuxian के साथ तुम नहीं जा सकते, तुम सेक्ट लीडर हो और अदर बैच भी आने वाला है, तो अगर वांगजी चला जाएगा, Wei Wuxian चला जाएगा तो यहाँ मैनेज कौन करेगा। इसलिए शिचन को यहाँ पर गाइस प्रायोरिटी नहीं मिलती, उन्हें जाने के लिए भी नहीं मिलती परमिशन, और यहाँ पर वो थोड़ा सैड फील करते हैं। बट उन्हें ये था कि विंग अकेले नहीं जा रहा, लंजा उनके साथ जा रहा है, तो उन्हें थोड़ी शांति मिलती है। लंजा की धड़कनें तेज़ हो जाती हैं क्योंकि पहली बार वो और Wei Wuxian कहीं अकेले जा रहे थे और लंजा जानता था कि वो इस बार शादी की बात करने जा रहा है, लेकिन वो यहाँ पर Wei Wuxian से थोड़ा अलग अकेले ही चलता रहता है क्योंकि Wei Wuxian उससे बार बार बात करने की कोशिश करता है। यहाँ पर ये सबको फेयरवेल देते हैं सारे सारे लोग। जियांग सेक्ट वाले अपने अपने लोगों के साथ वापस चले जाते हैं, वेन सेक्ट भी वापस जाते हैं और जिन सेक्ट भी वापस चला जाता है। यहाँ पर सबसे गले मिल मिल के Wei Wuxian तो पहले काफ़ी चीयर करता है, लेकिन जैसे ही सारे चले जाते हैं ना, उसके बाद Wei Wuxian की तो आंखें भर आई थी और वो रोते रोते चल रहा था। यहाँ पर वांगजी और वो भी साई टाउन से होते हुए दूसरे प्लेनेट के लिए और अपनी जगह के लिए निकल जाते हैं। यहाँ पर Wei Wuxian को काफ़ी ज़्यादा मतलब सैड फील हो रहा था, पर वो देखता है कि वांगजी उसकी तरफ देख भी नहीं रहा है। वांगजी स्ट्रीट चले जा रहा है और Wei Wuxian से कोई बात भी नहीं कर रहा। Wei Wuxian बार बार उससे बात करने की कोशिश करता है, वांगजी उसे इग्नोर कर देता है। Wei Wuxian को ये चीज़ बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। Wei Wuxian बार बार उसे चीज़ें पूछता है, लंजा क्या हुआ, तुम अभी भी मुझसे नाराज़ हो? लंजा उसमें कहता है कुछ नहीं। विंग कहता है क्या तुम्हें सच में बहुत दुख लगा है कि तुम फर्स्ट नहीं आए? लंजा कहता है मुझे फर्स्ट आने का दुख नहीं है, बस मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था कि तुम जीत जाओगे। विंग कहता है पर लंजा ये तो कंपटीशन था ना, और कंपटीशन में कोई एक जीतता है तो कोई दूसरे को हारना पड़ता है, और तुम तुम भी तो सेकंड आए हो। लंजा कहता है विंग सच बात बताऊं तो ये बात ये नहीं है कि तुम फर्स्ट आए हो, मैं सेकंड आया हूँ, या फिर मैं किसी चीज़ पे खरा नहीं उतरा। बात ये है कि हर चीज़ तुमसे और ब्रदर से जुड़ी हुई है। मुझे थर्ड फी थर्ड व्हील जैसा फील होता है। मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें और ब्रदर को साथ रहना चाहिए था। मैं तुम दोनों को टाइम देने के लिए ही मैं वहाँ से अकेला आ रहा था। मुझे लगा तुम और ब्रदर अगर साथ रहोगे तो ज़्यादा ठीक रहेगा, क्योंकि वैसे भी तुम दोनों के बीच में एक मार्क बॉन्ड बन चुका है, तुम उसके मार्किंग ओमेगा बन चुके हो और जल्द ही हमारी शादी हो जाएगी। पर Wei Wuxian, मुझे लगता है तुम्हें ब्रदर को प्रायोरिटी देनी चाहिए थी, ब्रदर के साथ रखना चाहिए था और तुम्हें ब्रदर के साथ ही सारा टाइम बिताना चाहिए। Wei Wuxian कंफ्यूज नज़रों से उससे पूछता है, तुम ऐसा क्यों कह रहे हो लंजा, तुम ठीक तो हो ना, क्या हुआ है? लंजा यहाँ पर कहता है, वींग प्लीज़ चुप हो जाओ, मेरे सिर में दर्द हो रहा है, मुझे तुमसे बात नहीं करनी। वींग चुपचाप यहाँ लंजा के साथ चलता रहता है। उसके बाद ये एक यंत्र में बैठते हैं और ये लोग दूसरे दूसरी जगह चले जाते हैं। ये दूसरे प्लेनेट पे जा रहे होते हैं। विंग काफ़ी एक्साइटेड होता है। जब वो अपने प्लेनेट पर पहुंचता है ना, तो इन्होंने पहले ही उसके प्लेनेट पे बहुत सारे लोगों को बता दिया था कि उनके जो प्यारे से क्यूट से क्राउन प्रिंस हैं यानी कि Wei Wuxian, वो वहाँ पर आ रहे हैं, जिसे देखने के लिए हज़ारों लाखों की भीड़ जमा थी। यहाँ पर विंग को देखने के लिए, विंग से एक बार मिलने के लिए ना जाने कितने लोग आए हुए थे। Wei Wuxian को देखकर सारे के सारे बहुत एक्साइटेड थे, बहुत खुश थे और सारों के चेहरे पे इतनी खुशी थी ना, जिसे देखकर विंग इनमें से आधे लोगों को तो जानता भी नहीं था, बहुत छोटा था जब वो गूसू में आ गया था। और उसके बाद यहाँ पर उसकी वो नैनी भी आती है जिसने उसे पाला था। यहाँ पर जब वो Wei Wuxian को देखती है वो काफ़ी ज़्यादा सैड हो जाती है, क्योंकि उसे Wei Wuxian में उसकी माँ की हंसी उसके चेहरे पे उसके पिता जैसा तेज दिख रहा होता है। यहाँ पर वो कहने लगती है, अगर मास्टर और मैडम जिंदा होती तो आज आप हमारे साथ रह रहे होते, आपकी शादी की तैयारी पूरे वी सेक्ट से होती और वे सेक्ट हमेशा आपको इज्जत के साथ पूरी तरह से रुखसत करता, लेकिन अफसोस कि आपकी शादी जो है वो गूसू में ही हो रही है और गूसू से ही आपको जाना पड़ रहा है, हमें आप लोगों से मिलने का मौका ही नहीं मिला। यहाँ पर वो सबको इंट्रोड्यूस करता है कि LanWangji उसका होने वाला हस्बैंड है। सारे लोग बहुत एक्साइटेड होते हैं, LanWangji को बहुत पूछते हैं, पर Wei Wuxian जो है वो नोटिस करता है कि LanWangji उन सबसे तो बात कर रहा था, पर यहाँ पर Wei Wuxian से वो बिल्कुल भी बात नहीं कर रहा था। Wei Wuxian जब भी उससे बात करने की कोशिश करे वो देखता था कि LanWangji उसे पूरा इग्नोर करता है, उसकी तरफ देखता भी नहीं। और यहाँ पर Wei Wuxian के चेहरे पे एक सैड सी स्माइल रह जाती है। वो दूसरों के सामने प्रिटेंड तो करता है कि वो बहुत खुश है, लेकिन वो अंदर से बहुत सैड हो रहा था कि लंजा उससे बात क्यों नहीं कर रहा, आखिर लंजा को क्या हुआ है, पहले तो उसने कभी ऐसा नहीं किया। लंजा तो वो इंसान है जो हर वक्त उसे टोकता रहता था, उससे बोलता रहता था, उसे धमकाता रहता था, लेकिन आज ऐसा क्या हो गया कि लंजा उसकी तरफ देखना भी नहीं चाहता, उससे बात भी नहीं करना चाहता और उसकी किसी गलती पे उसे टोक भी नहीं रहा है। यहाँ पर Wei Wuxian का सैड सा चेहरा देखकर अचानक से उसकी नैनी कहती है, क्या हुआ Wei Wuxian, तुम सैड क्यों हो, क्या हुआ, क्या वो तुम्हें अच्छे से ट्रीट नहीं करते? मुझे ऐसा लगता है लेन सेक्ट में वो लोग तुमसे प्यार नहीं करते, तुम्हें अच्छे से ट्रीट नहीं करते, देखो कितने सूख गए हो तुम। Wei Wuxian मुस्कुराते हुए कहता है, ऐसा कुछ नहीं है नैनी, मैं ठीक हूँ। लेकिन वो LanWangji की तरफ देख रहा था जो उसे अभी भी इग्नोर कर रहा था। ये चीज़ Wei Wuxian के मन में खाई जा रही थी। LanWangji वहाँ से औरों के साथ यहाँ पर पूरे के पूरे वी सेक्ट की घूमने पे उसके नज़ारे देखने के लिए निकल जाता है बिना Wei Wuxian से पूछे। जिसके बाद Wei Wuxian जब खुद को अकेला पाता है और नैनी से पूछता है कि लंजा कहाँ गया, तो वो लोग बताते हैं। यहाँ पर बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता कि Wei Wuxian की शादी लंजा के अलावा शिचन ग से भी हो रही है। उनको लगता है लंजा उनका इकलौता दामाद है, तो इसीलिए उसे बहुत प्रायोरिटी मिलती है। और Wei Wuxian के चेहरे पे सैडनेस थी कि लंजा उसे इतना क्यों इग्नोर कर रहा है। देखते हैं कि लंजा उसे इतना इग्नोर क्यों कर रहा है। तब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियोस को लाइक और बेल आइकन को प्रेस कर दें। और guys, hey guys, people are still accusing the you are biased towards Shichen and Wei Wuxian. Yes, I am biased. I accept that fact. Uh, second comment, people are saying do not show more, uh, romantic sce-, scenes between, uh, you know, Shichen and Wei Wuxian because they are Wangxian Kattar fan and they don't want to see Wei Wuxian with some other pe-, people. Guys, if you are truly Wangxian fan, then you don't have to listen the story because it is shared concept and I am biased towards Shichen here. And you have to immediately skip this concept or this fanfiction because here I'm gonna prioritize Shichen over Wangji. A nameless person was commenting on me that she was commenting, bro, I don't like the way you talk, you are rude, mannerless, you repeat same sentence again and again, that's annoying, go learn something from Manisha and she is more polite than you, more talented than you. First of all, you can't say I'm not talented. She is talented, but I am not here to explain someone else's fanfiction. I'm reciting my own fanfiction, and at a one time I was reciting 3 different fanfiction. So you can't say I'm not talented. Maybe she's more talented than me. Second thing, I don't need to learn something from someone. I'm not comparing myself with others. People have different kind of, you know, tolerance level, nature. My nature is different. For me, my self-respect is too high. If you gonna target me, then be ready for my reply. Okay? Or by the way, if you are saying mannerless to me, you are more mannerless and shameless who are still annoying me, still texting me. Your second comment is, you can take compliment but can't ha- can't take criticism. That's and you are weak. I'm not weak, dude. I'm straightforward. So shameless people can't handle my attitude towards them. Because if you are saying something to me, you have the capacity to listen to my reply. Your third comment, please don't expose me in front of your 4K follower. I'm scared, mom. Dude, it's six point K, 7K. Okay. You have low level of IQ, low level of eyesight too. No need to be scared because your mom is not in the comment section. Go get a psychiatric treatment. It will help you for, for your future betterment. And please do not, do not irritate other YouTubers or bitching about me. Dude, don't do that. Literally, I'm fucked up with these kind of comments because I had never target anyone without any reason. These kind of people, you know, poking me, or they wanted me to reply on their shameless comment, because they are shameless and they are mannerless, that's why they are pointing their finger towards me. And guys, for me, my self-respect is very high. I can't here to sit just like a monk and I will never revert you. I will definitely gonna revert you if you wanted to do this kind of, you know, shit thing. If I know how patiently I'm reading every comments and still, you know, I felt I'm taking compliment as well, I'm taking, you know, criticism as well. But people like her, people like many people who were abusive, using nonsense language, I don't take it. If I'm gonna reply you, you felt that I'm mannerless, I'm shameless, I'm rude. Dude, you are the one who are pointing or raising their point towards me. I'm not the one. And for me, my self-respect is too high.